नमस्कार दोस्तों डी फाइव चैनल हिंदी देख रहे हैं सबी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाग्द करता हूँ भारत अपनी प्राचीन सनातन सभहता के कारण विशव में हमेशा चर्चा में रहा है हमारी प्राचीन सभहता के सामने तो मजूदा साइंस्वा इंजनिरिंग भी नत्मस्तक हो रही है आज हम आपको भारत के कैसे गाउं से जुड़े रहसे से आवगत करवाएंगे जो विशव भर में जुड़ों के गाउं के नाम से विख्यात है ये गाउं समुचीत दुनिया में दूसरे नमबर पर आता है जुड़ों के गाउं में मजूदा समय में चार सो से अधिक जुड़ों रह रहे हैं गाउं के हर हिसे में आपको हमशकल जरूर नजर आएंगे विशव में कई अन्य देश भी ऐसे हैं जहाँ पर जुड़ों की संख्या औस से कहीं अधिक पाई जाती है जुड़ों बच्चों के पैदा होने का आउस्त आंकड़ों के अनसार विशव स्तर पर 1000 बच्चों पर मातर 4 बच्चे ही जुड़ों पैदा होते हैं जबकि एशिया में फीस्द चार बच्चों से भी कम है प्रंतु भारत के केरल के मलपुर्म जिले में स्थित कुंडीही गाम में एक हजार बच्चों के पीछे 45 जुड़ा बच्चे जन्म लेते हैं यानि कि जुड़ा बच्चों के जन्म लेने की ओस्त इस गाम में 11 गुना अधिक है यह गाम एशिया में पहले नंबर पर आता है जबकि विश्व में जुड़ों के शहर के तौर पर पहला नंबर नाजीरिया के इंबो और आकेद पास है इस शहर को लेंड आफ ट्विन्स कहा जाता है यहाँ पर 1000 बच्चों के पीछे 155 बच्चे जुड़ा पैदा होते हैं विश्वस्तर पर चर्चित है यह गाम बच्चों जवान और बज़ुर्गों वाले जुड़ों का यह गाम विश्वस्तर पर परसिद हो चुका है भारत ही नहीं विदेशों के भी कई वेग्यानिक समय समय पर इस गाम में शोध करने आते रहते हैं परंतु भारत सरकार ने तो अब एक स्थानिय डॉक्टर श्री भीजों को इसके अधियन के लिए स्थाई तोर से निक्त कर रखा है ताकि यह पता लगाया जा सके कि आखर इस काम में ही जुड़वा अधिक क्यों पैदा होते हैं इसका कारण अभी तक नहीं मिल सका है पहले डाक्टरों ने यह तरक दिया था कि यह सब खाने पीने के कारण होता है लेकिन इसे लाके के लोगों का खाना पीना केरल के अन्य इलाकों के समान ही है इसलिए इस तरक को एक सिरे से खारिज कर दिया गया लगबग आठ दश्क पहले हुई थी जुड़ों के बैदा होने की शुरुआत कोड़ेही गाम में रहने वाले जुड़ों जुड़ों में सबसे बजर्ग अबदुल हमीद और उनकी जुड़ों बहन को नहीं कादिया है करीब आठ दश्क पहले इन दोनों भाई बहन के जुड़ों पैदा होने के बाद ही जुड़ों बच्चे पैदा होने की संख्या में वरिधी होनी शुरू हुई थी पहले तो एका दुका ही जुड़वा बच्चे पैदा होते थे लेकिन बाद में इसमें तेजी आनी शुरू हो गई इसका इस बाद से अंदाजा लगाया जा सकता है इस गाम के कुल जुड़वा के आधे बच्चे तो बीते एक दश्क में पैदा हुए हैं इस गाम में वर्ष 2008 में 300 बच्चों ने जन्म लिया इनमें से 15 बच्चे जुड़वा थे जो कि अब तक एक साल में जन्में सबसे अधिक जुड़वा बच्चे हैं अब इस गाम में जुड़वा ही नहीं तीन तीन बच्चे भी एक साथ पैदा होने लगे हैं इस गाम में शिक्षकों का बच्चों से भेर कर पाना अधिक मुश्किल होता है इसके इलावा नविवाहत जोड़ों को शुरुआती समय में तो यह समझी नहीं आता कि उनका असल जीवन साथी कौन सा है एक बात यह देखी गई है कि यदि एक बच्चा बिमार होता है तो दूसरा शेसो है इस गाव में करीब 40 से अधिक जोड़े जुड़वा है विदेशों में भी जुड़वा बच्चों का जन्व है चर्चा में व्यतनाम दक्षनी डौन नई प्रांत में 70 किलोमेटर की दूरी पर S.C.S. सिटी के पास स्तित एक शोटा सा गाम हुंग हाइप कई पीडियों में करीब 100 जुड़वा बच्चे जन्व लेने के कारण परसिद है इतना ही नहीं हुंगलाक समदाए के करीब 2400 लोगों में से करीब 100 जुड़े जुड़वा है हुनान प्रांत के हैंसान गाम में सलाना ट्विन्स फेस्टिवल आयोजित किया जाता है इंस्टीट फार जैनेटिक एवेलिएशन आफसर सर्च की और से हर साल आयोजित किये जाने वाले उस समय दुरिया भर से सबसे ज़्यादा जुड़वों की भिड़ जुड़ती है यहाँ पर ये आयोजन पिछले 30 वर